Hello everyone, welcome to Studyguru Pathshala. मैं अभिलाष और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक लेटर को। और ये लेटर होगा letter to editor about the lack of educational facilities in your locality. ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपसे पूछा जा सकता है लेटर के फॉर्म में, तो आप इसको एक बार जरूर प्रिपेयर करके जाइएगा और जितने इंपॉर्टेंट लेटर्स हैं उन सभी को एक बार देख के जाइएगा ताकि आपको समझ में आ जाए कैसे आपको लेटर लिखना होता है। फॉर्मेट वगैरह भी प्रॉपर देख के जाइएगा क्योंकि लेटर और प्रीसी में से कुछ भी पूछा जा सकता है, राइट। तो आपको प्रिपेयर दोनों ही करके जाना है, राइट। तो इसकी पूरी प्लेलिस्ट को जरूर देख लीजिएगा ताकि आप सारे इंपॉर्टेंट लेटर्स को प्रिपेयर कर पाओ, राइट, और उसको अच्छे से लिख पाओ और कम टाइम में लिख पाओ। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों मिल जाएगी। यहाँ पर प्रीसी राइटिंग के लिए भी आपको एक अलग से बुक मिल जाएगी जिसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हो। प्रैक्टिस सेट्स आपको मिल जाएंगे। हंड्रेड प्लस यहाँ पे टॉपिक्स आपको इंक्लूडेड हैं, यहाँ पे दिए हुए हैं। रिसेंट टॉपिक्स भी इनमें इंक्लूडेड है, तो आप इनको प्रिपेयर कर सकते हो एक ही जगह से और सारे इंपॉर्टेंट ऐसे और लेटर दोनों ही आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, राइट। डिस्क्रिप्शन दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स पे इन बुक्स को ले सकते हो अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर तरीके से करने के लिए, राइट दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग। यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन आपको इसी तरह से दिया जाएगा कि you are Ranveer और Golu living at twenty five twenty one S block Jharkhand. Write a letter to editor of the Hindu to draw the attention of the concern authorities on the lack of educational facilities in your locality. यानी कि आपका नाम यहाँ पे दिया गया है, आपका यहाँ पे एड्रेस वगैरह भी दिया गया है, तो एड्रेस और नाम वगैरह प्रॉपर है। इसके साथ ही साथ आपको एडिटर को लिखना है, द हिंदू के एडिटर को यहाँ पे जो है आपको लेटर लिखना है और जो कंसर्न अथॉरिटीज़ है उनका अटेंशन ड्रॉ करते हुए आपको बताना है लैक ऑफ एजुकेशनल फैसिलिटीज़ के बारे में। यानी एजुकेशनल फैसिलिटीज़ जो है आपके मोहल्ले में या क्षेत्र में उतने अच्छे से नहीं है, तो उसी के रिगार्डिंग आपको जो है ये लेटर लिखना है, राइट। I hope आप लोग को समझ आ गया होगा क्वेश्चन अच्छे से। अब इसको लिखना किस तरह से, किस तरह से आप बेस्ट तरीके से लिख सकते हो इस टॉपिक को, ये देखते हैं। तो स्टार्टिंग यहाँ पे आप लोग कर दोगे जो भी आपको एड्रेस दिया जाएगा एज it is उसी से जो ट्वेंटी वन एस ब्लॉक और झारखंड जो आपको एड्रेस दिया गया जस्ट उसी से आप स्टार्टिंग कर देंगे। उसके बाद आपको डेट लिखनी होती है, तो जो करेंट डेट होगी उसको ही आप लिख लोगे। करेंट डेट आपकी फोर्थ फेब, तो वही आप यहाँ पे लिख दोगे। उसके बाद एडिटर the Hindu Jharkhand, जो एरिया जो है उसी हिसाब से आप लिख सकते हो। झारखंड का है तो यहाँ पे झारखंड सीधे लिख सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे अवॉइड भी कर सकते हो, राइट। तो the Hindu editor को आप लिख रहे हो तो the editor the Hindu, right. उसके बाद सब्जेक्ट में आप यहाँ पे लिखोगे about the need of educational facilities in my locality, right. यहाँ पे आप इस तरह से सब्जेक्ट दे दोगे कि किस बारे में ये लेटर आप लिखने वाले हो, राइट। तो स्टार्टिंग इस तरह से करना है आपको, फॉर्मेट जो है फॉलो करते जाना है, फॉर्मेट बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए, फॉर्मेट के आपको एडिशनल मार्क्स मिलते हैं, राइट। इसके साथ ही साथ स्टार्टिंग कैसे करनी है, स्टार्टिंग आप यहाँ रिस्पेक्टेड सर से कर देंगे, रिस्पेक्टेड सर से स्टार्ट कर दोगे। इसके बाद देखो, through the esteemed column of your newspaper I would like to draw the kind attention of the concern authorities towards the need for educational facilities in our area. यहाँ पे आप इस तरह से लिख सकते हो कि आपके समाचार पत्र के माध्यम से जो कंसर्न अथॉरिटीज़ है उनका ध्यान में जो नीड ऑफ एजुकेशनल फैसिलिटीज़ हमारे एरिया में उसके ऊपर ले जाना चाहता हूँ। तो स्टार्टिंग इस तरह से आप इलाबरेट करते हुए कर दोगे कि आप किस बारे में टॉपिक लिख रहे हो, right. Today students are the leaders of future, so it is very important to create ideal environment for their growth and development. यहाँ पे आप इस तरह से लिखना शुरुआत करोगे कि स्टूडेंट, आज के जो स्टूडेंट्स हैं वही आगे चल के लीडर्स बनेंगे, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उनके लिए एक प्रॉपर आइडियल इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाए जिसमें वो ग्रो हो सके और डेवलप हो सके, राइट। तो उनके डेवलपमेंट के लिए एक प्रॉपर और एक आइडियल एनवायरनमेंट होना चाहिए। तो we are living in the society where most of the people are wage earners and belongs to low lower middle class. अब यहाँ पे आप अपनी सिचुएशन बनाओगे कि आप आपके एजुके आपके जो एरिया में क्यों एजुकेशनल फैसिलिटीज़ नहीं, कारण क्या है कि वहाँ पे लो मिडिल क्लास के लोग हैं और ज़्यादातर वेज अर्नर्स हैं, तो इस वजह से ज़्यादा वहाँ ध्यान नहीं दिया जाता है उस एरिया में, इस वजह से आप इस लेटर को लिख रहे हो, राइट। तो यहाँ पे इस तरह से आप लिख सकते हो कि we are living in the society where most of the people are wage earner, यानी ज़्यादातर जो लोग हैं वो वेज अर्नर्स हैं। इसके अलावा belong to lower middle class, यानी लोअर मिडिल क्लास के लोग यहाँ पर रहते हैं। In most of the families both the parents go to work. अब यहाँ पे ये बता सकते हो कि ज़्यादातर फैमिलीज में बोथ the parents जो है, मदर फादर दोनों ही काम पर जाते हैं, right. There is no proper arrangement for basic education. यहाँ पर आप बता सकते हो कि there is no proper arrangement for even basic education. Basic education के रिगार्डिंग भी यहाँ पर प्रॉपर तरीके से अरेंजमेंट नहीं किए गए, right. There is an old school but it needs to be repaired. आप बता सकते हो यहाँ पे एक स्कूल है लेकिन वो भी बहुत पुराना हो चुका है और उसमें भी रिपेयर की ज़रूरत है, उसको भी रिपेयर कराने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे इस तरह से एजुकेशनल फैसिलिटीज़ के रिगार्डिंग आप जो है लिख सकते हो। आपको सिचुएशन क्रिएट करनी पड़ेगी, क्यों ज़रूरत है, क्यों नीड आ रही है इसकी, ठीक है। तो उस तरह से आपको सिचुएशन यहाँ पे इंक्लूड करनी पड़ेगी कि यहाँ पर स्कूल कॉलेजेस नहीं है, जो स्कूल है पुराना एक स्कूल है वो भी रिपेयर करने की हालत में, तो उतना अच्छा नहीं है। The roofs of many rooms leak and lives of many children will be endangered if the building collapse during the school hours. ठीक है, यहाँ पे आप इस तरह से लिख सकते हो कि जो रूम्स हैं वो भी लीक करते हैं, साथ ही साथ जो है बहुत सारे चिल्ड्रन जो है एक तरह से इंडेंजर्ड है, क्योंकि अगर ये बिल्डिंग कोलैप्स होती है स्कूल आवर्स के दौरान तो उस केस में जो बच्चे हैं उनको उनकी लाइफ भी खतरे में पड़ सकती है। तो यहाँ पे वो नीड अराइज करोगे क्यों बेसिकली यहाँ पे और ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे आप इसको लिख सकते हो। Children spend their time in playing in streets. Children जो है ज़्यादातर टाइम अपना खेलने में ही निकाल देते हैं, स्ट्रीट्स में, सड़कों पे खेलते रहते हैं। A library in the area will prove a boon for them, यानी एक अगर लाइब्रेरी यहाँ पे खोल दी जाए तो वो उनके लिए एक तरह से वरदान साबित होगी।
They will be tempted to go there and spend their time in amidst of books. ठीक है, यहाँ पे आप कह सकते हो कि अगर वहाँ पे एक लाइब्रेरी खोल दी जाती है तो उससे क्या होगा कि वे वहाँ जाने के लिए टेम्प्ट होंगे, वो जाने की कोशिश जाएंगे और साथ ही साथ जो है अपना टाइम बुक्स के बीच में बिताएंगे। It will inculcate in them the healthy habit of reading books. इससे क्या है कि उनके अंतर्गत उनमें रीडिंग बुक्स के रिगार्डिंग, मतलब बुक्स रीड करने के निकाल रिगार्डिंग जो है हैबिट डेवलप होगी, इनकलकेट होगी, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे आप उनके रिगार्डिंग बता सकते हो कि एजुकेशनल फैसिलिटीज़ क्यों ज़रूरी है आपके एरिया में, क्या क्या प्रॉब्लम्स है उसको यहाँ पे आप बता दोगे, राइट। उसके बाद लास्ट पैराग्राफ में आप इस तरह से लिखोगे कि therefore it is requested to publish this letter in your newspaper so that the concerned authorities can understand our problems and take necessary steps in this regard. ठीक है, यहाँ पे आप ये इस तरह से आप रिक्वेस्ट करोगे पब्लिशर से कि आप इस लेटर को पब्लिश करें ताकि जो कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं वो हमारी प्रॉब्लम्स को समझ सकें और साथ ही साथ इसके रिगार्डिंग जो है नेसेसरी स्टेप्स ले सकें, राइट। उसके बाद आपको लिखना है थैंकिंग you और your sincerely करके जो आपको नाम दिया जाएगा वो आप नाम लिख लोगे यहाँ पे, राइट। तो इस तरह से इस टॉपिक को आपको बेस्ट तरीके से लिखना है और I hope आप लोग को समझ आ गया होगा इस तरह का टॉपिक अगर आता है तो कैसे लिखोगे, क्योंकि इस तरह के टॉपिक आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, तो एक बार प्रिपेयर जरूर करके जाना है आपको। फ्रेंड्स, यहाँ तक I hope आप लोग को अच्छे से समझ आ गया होगा, यहाँ तक आप लोग को क्लियर हो गया होगा। इसके साथ ही साथ आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन भी मिल जाती है, राइट। और इसके साथ ही साथ ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.